मैं इस समय मौजूद हूँ, देख आप देख रहे हो कि ये मार्क फोर टैंक्स हैं इजरायली सेना के और अभी इनका इस्तेमाल खासतौर पर किया जा रहा है युद्ध के क्षेत्रों में और इन टैंक्स और आर्टरी गन्स के साथ मैं यहाँ मौजूद हूँ और मैं आपको दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ कि आखिरकार इस समय कैसे ताज़ा माहौल हालात हैं। यहाँ पर अगर आप देखें, वो लगातार लाइव फायर वहाँ से किया जा रहा है आर्टिलरी गन से और टैंक्स की मदद से। और अगर अभी आप तस्वीरें मैं और मेरे कैमरा पर्सन आपको दिखाने की कोशिश कर रहे हो तो क्या इस समय मौजूद हैं, क्या इस तरीके से सपोर्ट दिया जा रहा है, ये भी आप देख सकते हैं। देखिए, ये वो लोकेशन है जहाँ से लगातार इस समय फायर किया जा रहा है और मैं अकेला TV9 भारतवर्ष आपको ऐसा चैनल है जो आपको लगातार इन इलाकों से ये तस्वीरें दिखा रहा है। अगर आप देखें एक और फिर तैयारी की जा रही है, शेल्स को डाला जा रहा है और उसके बाद उसको फायर किया जाएगा। और हम आपको दिखाने की कोशिश कर रहे हैं कि इस समय इजरायली सेना किस तरीके से अपनी तैयारियां कर रही है और ये आपके लिए देखना बहुत ज़रूरी है क्योंकि आप ये देखकर समझ सकते हैं कि अभी किस तरीके की तैयारियां यहाँ पर चल रही है। देख रहे आप एक बार फिर से अभी एक रॉकेट से यानी आरपीजी से लगातार फायर किया जा रहा है और मोटे तौर पर अगर आप देखें तो यहाँ पर किस तरीके से एनिमी लोकेशंस को टारगेट किया जा रहा है, इसकी पहली तस्वीरें हम आप तक दिखा रहे हैं, यानी बहुत महत्वपूर्ण है एक बार फिर आपके लिए समझना कि अभी जो गाज़ा पट्टी में किस तरीके की स्ट्रैटेजीज इस समय इजरायली सेना की है। और अगर आप देखें कि रॉकेट लॉन्चर्स या फिर दूसरी आर्टी शेल्स की मदद से लगातार इस तरीके के फायर किए जा रहे हैं। अगर आप देख रहे हैं कि अभी इसी तरीके से एक रॉकेट को उस उसकी मुठा में डाला गया और अब से थोड़ी देर में उसको दोबारा से फायर किया जाएगा। ये इसलिए क्योंकि अलग अलग लोकेशंस पे किस तरीके से फायर किया जा रहा है, क्या क्या लोकेशंस है, ये आपके लिए देखना और समझना बहुत ज़रूरी है। देखिए, कई पैराफेरल यानी कई फ्रंट लाइन्स लोकेशंस को तैयार किया गया है, ऐसी फ्रंट लाइन्स लोकेशंस को जो इस समय गाज़ा पट्टी के बेहद करीब है और इन्हीं फ्रंट लाइन लोकेशन से फायर किया जा रहा है। अभी आप मोटे तौर पे समझिए कि इनकी जो रेंज है यानी फर्स्ट लेयर फर्स्ट लेयर जो आपकी कह सकते हैं कि ऑफेंसिव ऑपरेशंस, ये first layer of offensive operations है जहां से ये फायर किया जा रहा है। अगर आप एक बार फिर अगर देखें और आपको समझ में आएगा कि अभी क्या कुछ ताज़ा हालात हैं यहाँ के। हालांकि देखिए हमको बोला गया है कि देखिए अगर आप देखें ये फायर करने वाला है थोड़ी देर में और इसके बाद यहाँ से इन लोकेशंस को बदला जाता है। देखिए ये कोशिश की जाती है डिफेंस फोर्सेस में कि जब आप फायर कर लें तो वहाँ से दूसरी लोकेशन की तरफ निकल जाएं, क्योंकि एक बार आपकी लोकेशन को ट्रैक कर लिया, आपको पता लग गया तो फिर आपके लिए बेहद मुश्किल हो जाता है। देखिए अगर फिर मैं आपको बता रहा था कि किस तरीके की तैयारी यहाँ पर इस समय फोर्सेस की, और देखिए कुछ ही देर में फायर करने वाला और अब और अगर आप देखें आपको नजर आएगा कि ये फायरिंग चल रही है। इस समय मौजूद हूँ मैं इस समय फ्रंट लाइन के उन ऑफेंसिव ऑपरेशंस में जहाँ से फोर्सेस का ये टारगेट किया जा रहा है। यानी एक बार फिर TV9 भारतवर्ष आपको ऐसा चैनल है जो आपको लगातार इन लोकेशन से दिखा रहा है, बता रहा है कि आखिरकार किस तरीके की चीज़ें इस समय यहाँ पर मौजूद है।